प्रिय विद्यार्थियों नमस्कार, हमारे YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम सीखेंगे कक्षा दसवीं संस्कृत विषय में आने वाला कथाक्रम संयोजन। जैसा कि आप सभी को पता ही है कि कक्षा दसवीं संस्कृत विषय में कथाक्रम संयोजन पाँच अंक में निश्चित रूप से पूछा जाता है। कई बच्चे अज्ञानतावश इसे छोड़ आते हैं और उनके पाँच अंक चले जाते हैं, जबकि आपको इससे घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। कथाक्रम संयोजन बहुत ही सरल होता है और बहुत ही आसानी से आप इसको जमा के आ सकते हो। तो सबसे पहले तो हम चर्चा करते हैं कि कथाक्रम संयोजन होता क्या है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि कथाक्रम संयोजन यानी कि आपकी जो संस्कृत की किताब है उसमें से कहीं से भी किसी भी पार्ट से पाँच या छः लाइनें उठा के आपको इस प्रश्न में दी जाती है और उन लाइनों का जो क्रम होता है वो उल्टा सीधा होता है, यानी कि एक क्रम से वो नहीं होता है, तो उसको आपको सही से जमाना पड़ता है। यही कथाक्रम संयोजन है। तो आप इसको समझ गए होंगे। तो और आगे अपन समझते हैं इसको कि ये होता क्या है और कहाँ पे पूछा जाता है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि ये कहाँ पर पूछा जाएगा। तो ये देखो, कथाक्रम संयोजन कुरुत जो है पाँच अंक में पूछा जाता है और ये प्रश्न क्रमांक सत्रह में पूछा जाएगा। तो आप इस बात को देख लें। तो आज मैं तुम्हें दो कथाक्रम संयोजन समझाऊंगा जो कि आपकी वार्षिक परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप इसको एक ट्रिक के माध्यम से बहुत ही आसानी से याद करके रख सकते हो। तो एक कथाक्रम संयोजन ये ले रखा है मैंने, आप इसको देख लें और नोट भी कर लें चाहे तो। ये कथाक्रम संयोजन आपकी वार्षिक परीक्षा में निश्चित रूप से आएगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी इस बात की कि ये कथाक्रम संयोजन आपका इस बार आने वाला है। तो ये लाइनें आपको मोबाइल स्क्रीन पर दिखाई दे रही है। इन लाइनों को आपकी किसी भी पार्ट से लिया गया है, आपकी संस्कृत विषय की जो किताब है उसमें से, और यहाँ पर दे दिया गया है। अब इसमें क्या हुआ है, कारण क्या है कि इसको जो क्रम है इन लाइनों का वो उल्टा सीधा है, उनको आपको क्रम से जमानी है। तो क्रम से किस हिसाब से जमानी है उसके लिए अगर एक तो ये तरीका है कि आपको पूरी जो कथा है, स्टोरी है वो याद होनी चाहिए तो आप उसको जमा पाओगे, या फिर एक ट्रिक भी है जिस माध्यम से आप इसको आसानी से जमा पाओगे। तो ये आपको दिखाई दे रही है पांच लाइनें, आप बिल्कुल नोट कर लें और इनको क्रम से कैसे जमाते हैं वो भी मैं आपको बताऊँगा। तो इसको क्रम से जमाने के लिए एक ट्रिक ज़रूर आप याद रखें। ये ट्रिक आपको मोबाइल स्क्रीन पर दिखाई दे रही है, इस ट्रिक को याद रखें, गाँव की सीता मैया। अब गाँव की सीता मैया के नीचे आप प्रत्येक अक्षर के नीचे उसी प्रकार का एक अंक बना लें, जैसे गा को नंबर वन, वा को नंबर टू, की को नंबर तीन, सी को नंबर चार, ता को नंबर पाँच और मैया को नंबर छः। कभी कभी छः लाइन में ये पूछ लेता है, तो अगर वो छठी लाइन पूछेगा तो छठी लाइन का शब्द मैया से होगा। तो अब आपको इस ट्रिक का अप्लाई कैसे करना है वो भी हम देखते हैं। तो अब आपको कुछ भी नहीं करना है, ये आपका जो पैसेज या उनने लाइनें जो दे रखी है उनके शुरू के अक्षर आपको देखने हैं और जिसके नीचे नंबर एक लिखा है उसको नंबर एक पर, यानी कि अब मैं आपको बनाना सिखाऊं तो जैसे गा व गांव जो है गा नंबर वाले को एक को देना है, यानी कि इस लाइन में आपको देखो तो गा गमले का ये यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है शुरू में ये, तो यानी कि इसका मतलब ये है कि ये वाला जो पॉइंट है आपकी, ये वाली जो लाइन है आपकी नंबर एक पे आएगी। तो ये नंबर एक पे रखने के बाद में देखो ये गा और ये गा मिल चुका है, आपको दिखाई दे रहा है ना ये। तो ये इसको और इसको, इससे इसको समझना है और इसको नंबर एक पे रख देना है। और आगे अगर देखें वाह है तो वाह से ये वासुदेव वाली लाइन है, दो नंबर पे ये आ जाएगी। की से देखें तो की से ये वाली लाइन है, तो की वाली ये तीसरे नंबर पे आ जाएगी। सी से देखें तो इसमें सी सीधा सा सी तो नहीं मिलेगा, ये वाला सी मिल रहा है तो ये चौथे नंबर पे आ जाएगी। ता वाला देखें तो ये तथा वासुदेवा वाली देख लो, ये अगले नंबर पे आ जाएगी पाँचवें पे। और अगर कोई सी तो आप मैया वाली लाइन को आखिरी में लिख सकते हो अगर आती है तो, अगर नहीं आती है तो कोई दिक्कत नहीं। तो एक तो ये कथाक्रम संयोजन आप अच्छे से करना सीख लो, ये बहुत आईएमपी है। अब इसको क्या करना है कि उसी क्रम से, जैसे कि एक दो तीन चार पाँच छः जो क्रम है इसी क्रम से इन लाइनों को लिख देना है। गा वाली को पहले, इस वा, इसके बाद में वा वाली को, इसके बाद में की वाली को, इसके बाद में सी वाली को, इसके बाद में ता वाली को। तो ये शुरू के आगे का अक्षर से आपको इस तरह से पहचानना है। तो आशा करता हूँ कि आप बनाना सीख गए होंगे। कमेंट में करके ज़रूर बताना अगर कोई परेशानी आती है आपको तो वो भी मैं हल कर दूंगा आपकी। तो अब अगला कथाक्रम संयोजन ये है, ये भी आप देख लो। ये ग्राम एक प्राचीन विशाल न्याग्रोध वृक्ष अस्ति, तो ये आप देख लो, ये भी आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो ये भी आपकी परीक्षा में पूछी जाती है। तो अब इसको भी जमाना सीख लेते हैं हम। तो इसके लिए ये ट्रिक याद रखना आप, ग्राम में तरक्की हो आई है। अब इससे ये कैसे जमेगी वो भी हम देखते हैं। तो देखें ग्राम यानी कि जहाँ पे ग्राम आया हो उसको नंबर एक पे लिखना है। तो ग्राम कहाँ पे आया है ये देखो, इसको नंबर एक पे रहने देना। मैं मैं को छोड़ना है, मैं के नीचे कुछ भी नहीं है। तरक्की, तरक्की में से सिर्फ आपको ता लेना है, एक धारा प्रवाह बनाने के लिए इसको मैंने तरक्की किया हुआ है। तो तरक्की में जिसमें ता है उसको दो नंबर पे लेना है। और इसके बाद में हो, जहाँ पर हो मिले उसको तीन नंबर पे लेना है। तो यहाँ पे देखिए हो तो नहीं है पर हे है, तो इसको तीन नंबर पे ले लो। अब जिसमें आ आता है, आ आई को इस प्रकार से नंबर देना है। आ जिसको आता है उसको चार नंबर पे लेना है। तो आ देखो कहाँ पर आया है, ये आ मिल गया आपको शुरू में, तो इसको चार नंबर पे लिख लो। ई वाला देखो, ईच किस में आता है, ई देखें तो ये ई मिल गया, इसको पाँच नंबर पे लिख लो। तो ये इसकी ट्रिक है, आप इसको बनाना सीख गए होंगे। और ये पूरा लिख के आना है आपको, सिर्फ ये ऐसा मत करना कि सिर्फ आप इसको लिख आओ ग्राम में तरक्की हो या ये, आपको पूरा का पूरा ये क्रम से इस क्रम से जमा के आना है। इसका क्रम गलत है, आपको इस क्रम से जमा के इसको आना है। तो आशा करता हूँ ये दो कथाक्रम संयोजन आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे। आप इन्हीं को याद कर ले और बार बार लगा के जरूर देख ले। यही कथाक्रम संयोजन आपकी वार्षिक परीक्षा 2021 कक्षा दसवीं संस्कृत विषय में पूछा जाएगा। आप सभी को मेरी तरफ से परीक्षाओं के लिए शुभकामनाएं। और इसी के साथ मैं इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। और अगर आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। नमस्कार।